ओम सिरीगनेश आनम दोश्तो एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोश्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तीन जून सौंबार के रासे फल के बारे में कीह दिन करक राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा, किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनिश और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा करक राशी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तों आज आर्थिक इस्थिति आपके लिए काफी मजबूत रहने वाली है और धनप्राप्ति के अच्छे अफसर आज आपको प्राप्त होंगे इसलिए हर तरह से आज सजग रहें कामकाज को लेकर बहतर प्रदसन करने की आज कोशिस करें ताकि आपकी आर्थिक इस्तिती में इजाफा हो सके धन्यधान प्राप्ति के उदेस्यों की आज पूर्टी हो सकती है जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो साती सात समय आज आज आपके लिए भैतरीन परस्तितियां तैयार कर रहा है दोस्तो आज आप अपने अंदर अदबुद उर्जा वे आत्म विश्वास महसूस करेंगे तथा आपकी कार्रे छमता में भी इजाफा होगा युवा वर्ग को भी कोई मन मुताविक कार्रे बनने से रहत मिलेगी आज दोफैरबाद परस्तितियां आपके पक्ष में बहुती अनुकूल हैं दिन की सुरुवात में ही अपने महत्पपून कार्रोश सम्मंदित रूप रेखा आप बना ले संतान की तरफ से कोई सुब समाचार मिलने से बहुत अधिक रहत आपको मिलेगी दोस्तो कुछ समय से आप अपने अंदर अधभूत परिवर्तन महसूस कर रहे होंगे अंदर छिपी हुई प्रतिवा और नौलिज को पहचाने तथा उसका प्रियोग करें इस समय की की गई महनत के निकट भविस्य में बहुती उचित परिणाम आपको हांसिल होने वाले हैं दोस्तो आज किसी काम में ऐ प्रतियासित लाब की भी इस्तिती बन रही हैं अपने काम के प्रति एकागर चित रहें इसके लिए कोई छोटी यात्र भी आपको करनी पड़ सकती है विध्यार्तियों को भी किसी कमपटिशन में सफलता मिलने की आज पूरी संभाव ना है दोस्तो इस समय की की गई महनत के उचित परिणाम हासिल करने के लिए करम प्रधान तो होना ही पड़ेगा इसलिए अपनी उर्जा का आप भरपूर इस्तमाल करें अगर प्रॉपर्टी संभंदित कोई आज आप योजना बना रहे हैं तो आज उसके फलीभूत होने का समय आ गया है जी है दोस्तो आज भाग्य आपके पक्ष में है पिछले कुछ समय से जिन कारों में रुकावटे आ रही थी आज उन कारों का पूरा होने का समय आ गया है आपको अपनी महनत के अनुरूप उचित पैरणाम आज हांसिल होने वाले हैं जिससे आपको काफी खुसी का अनुभव होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो परिवारिक विवादों से आज आज आप बचने का प्रियास रखें और सब के साथ आपसी समंझस बहतर बनाए रखने का प्रियास करें ताकि घर परिवार में शुक शांती समर्दिक की प्राप्ती हो और घरेलू विकास संबब हो सके माता पिता का ख्याल रखें किसी भी तरह की समस्य होने पर उनका ख्याल आप विसेश रूप से रखें दोस्तो साथ साथ किसी समय भावुकता और आलस की वज़े से बनते कारों में विगन पढ़ सकता है और कुछ उपलब्दियां भी हाथ से निकल सकती है जिसकी वज़े से आपको भारी नुकसान का सामना करना पर सकता है परन्तु जादा सोच विचार करने से कई उपलब्दियां हाथ से निकल सकती है दोस्तो आए के साथ साथ खर्चों की भी इस्तितियां रहेंगी आप अपनी कोई महत्पपूर्ण वस्तू आज कहीं रख कर भूल सकते हैं या खो सकती हैं इसलिए किसी भी प्रकार की आप ल नेले भविस्य की चिंता को छोड़कर वर्तमान गतिविद्यों पर ध्यान अधिक केंद्रित रखें ऐसा करना आपके लिए अवश्य ही लाबदायक साबित होगा कभी कभी आपकी संकालू प्रवर्ती आपके और दूसरों के लिए परेशानी का कारण बन जाती हैं की वज़े से आर्थिक इस्तिती थोड़ी कमजूर हो सकती हैं दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के सिरेने वाली हैं दोस्तों के साथ फैमिली गैट टूगेधर होना तनाव को दूर करके मन प्रफुलित करेगा तथा परिवार के लोग भी खुस रहेंग वातावरन आज सकारात्मक रहेगा प्रेम संबंदों में सात्विक्त रखना आवश्यक है साथी सात, पती-पतनी में भावनात्मक तथा विश्वास पूर्ण रिस्ता रहेगा जिससे घर परिवार में भी वातावरन खुस नुमा रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज वैवसाइक केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तों आज वैवसाइक गतिविदियों में छोटी छोटी परिशानियां आ सकती हैं लेकिन कटिन परिश्रम से कारों में आपको अच्छी सफलता प्राप्त होगी नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छ रहेगा जहां दोस्तों आज वैवसाइक गतिविदी पर पैनी नजर रखें लापरवाय की वज़े से पार्टियां तूट सकती हैं और अपमाम जनक इस्तितियां भी उत्पन होने की आसंका है नोकरी पेसावाले ध्यान रखें कि उच्छ अधिकारियों के साथ संबंद ख होंगी नोकरी पेसा वैक्तियों को भी उनके उचित परिश्रम के आधार पर तरक्की के योग बन रहे हैं दोस्तों साथी साथ किसी अंजान वैक्ति से अचाना के घनिष्टता होगी और कोई बड़ा ओर्डर भी मिलने की संभावना बन रही है इसलिए अपने वैवसाइक गतिविदियों पर बहुती अधिक एकागर चित रहें नोकरी पेसा वैक्तियों को भी अपनी फाइलें और दस्तावेज समाल कर रखने की आवश्च रकता है वे ध्यार्तियों के लिए भी आज का दिन काफी मिला जुला रहने बाला है साथी साथ कोट कचैरी से जुड़े मामलों में भी कोई योजनाएं आप तैयार कर सकते हैं जिस से आने वाले समय में आपको अवस्य ही फायदा मिलेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो ठकान और कमजोरी आज आपको महसूस होगी इसलिए उचित खान पान और आरा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपय क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान आदिशे निरवत्र होने के बाद एक जोड़ी नई चपल भगवान भोलेनात का इसमरन करते हुए किसी जवर्तमंद को दान करें जाँ दोस्तो ऐसा करने से भगवान भोलेनात बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशन्य चल लगी हैं समस्त परिशन्यों कंत करेंगे और आपको ऐसा करने से जल्द ही विशेश लाभ प्राप्त होगा दोस्तो भगवान भोलेनात का सिरवाद आपको अच्छा लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद